नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नए Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस। काफ़ी टाइम बाद हम एनालिसिस करें तो सबसे पहले आप सभी को दीपावली की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। आशा करता हूं आपकी दीपावली बहुत अच्छी गई होगी और ये साल आपके लिए बहुत सारी सुख समृद्धि लेके आए, मार्केट में काफ़ी सफलता लेके आए। ठीक है, इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं हमारे मार्केट एनालिसिस की तरफ। तो <clears throat> अगर हमने काफ़ी टाइम तक, काफ़ी समय से एनालिसिस नहीं करा क्योंकि मैं थोड़ा वेकेशन पे था उस वजह से, और मैं आया हूँ तब तब से मुझे थोड़ा सा कोल्ड भी आपको दिखा सुनाई दे रहा होगा कि मुझे है थोड़ा सा। तो चलिए अभी बढ़ते हैं एनालिसिस की। तो यहाँ पर अगर हम मार्केट स्ट्रक्चर अभी हम देखें तो आपको ये याद होगा कि काफ़ी समय पहले हमने ये चैनल बनाया था मार्केट में और हमने कहा था बॉस इसके नीचे अगर मार्केट ट्रेड करना शुरू करता है, यहाँ कहीं तक हमने एनालिसिस किया था और हमने कहा था बॉस इसके नीचे अगर मार्केट ट्रेड करना शुरू करेगा तो यहाँ से आपको डाउन ट्रेंड बहुत अच्छा मार्केट में देखने को मिलेगा और बहुत अच्छा आपको मार्केट मोमेंटम भी मार्केट में देखने को मिला। अब यही फ़ायदा होता है अगर आप एक अच्छे सपोर्ट या अच्छे रेजिस्टेंस के आसपास मार्केट में ट्रेड लेते हैं तो आपको फिर अपना लेवल मार्केट में देखने को नहीं मिलता है और बाकी मार्केट मोमेंटम बहुत तेज़ी से करता है। ठीक है, सिमिलर केस था BANKNIFTY के साथ भी। मैंने आपको ये कहा था कि ये एक सपोर्ट जोन आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इसके नीचे अगर मार्केट ट्रेड करना शुरू करेगा तो इसके नीचे आपको बड़े लेवल्स ही मार्केट में देखने को मिलेंगे। तो अब मार्केट किस तरीके का स्ट्रक्चर बना रहा है, तो अगर आप गौर से देखेंगे अभी तो आपको ये समझ में आएगा कि पहला मार्केट यहाँ से एक थोड़ा सा आपको पुल बैक देता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पर पहला तो पुल बैक यहाँ पर मार्केट थोड़ा सा देता हुआ दिखाई दे रहा है। अभी देखिए ये पुल बैक में मार्केट में बाय करना चाहिए या यहाँ पर मार्केट में बाय करना चाहिए था, नहीं करना चाहिए था, उसका सबसे पहला तो लॉजिक आपको यहाँ मिल जाता है कि price action यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, यहाँ पर एक बाइंग अपॉर्चुनिटी में भी आपको दिखाई दी होगी कि यहाँ से एक बाइंग अपॉर्चुनिटी समझ में आ रही है। ठीक है, लेकिन इस पर्टिकुलर जगह पर मैं मार्केट में अभी भी बाय करने के लिए कॉन्फिडेंट इसलिए नहीं रहता हूँ, इसलिए नहीं हूँ क्योंकि मार्केट में पिछला जो ट्रेंड है वो डाउन ट्रेंड मार्केट में रहा है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड रहा है वो भी मैं कहूँ। और जब तक कि मार्केट एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल के साथ एक क्लोजिंग नहीं देता है से किसी सिग्निफिकेंट लेवल के ऊपर, या फिर मार्केट में आपको एक ऐसा कैंडल दिखाई देता है जिसकी जिससे मार्केट इस चैनल में, जो प्रीवियस चैनल है, इसके अंदर एंट्री ले रहा है, ठीक है, तब तक कि मैं मार्केट में कॉन्फिडेंट नहीं हूँ यहाँ पर बाय करने के लिए। क्योंकि आप यहाँ पर अगर कैंडल्स देखेंगे ना तो आपको कैंडल्स दिखाई देंगे इस तरीके की कैंडल्स यहाँ पर बन रही हैं, तो ये ज़्यादा कॉन्फिडेंट कैंडल नहीं है, यहाँ पर बायर कॉन्फिडेंट नहीं है। अगर आप Nifty के फ्यूचर्स देखेंगे और वहाँ पर वॉल्यूम्स देखेंगे तो वॉल्यूम आपको ये समझ में आएगा कि पिछले टाइम वॉल्यूम यहीं कहीं पर आपको देखने को मिला था, उसके बाद वॉल्यूम लगातार डिक्रीज होता हुआ यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। तो हमें थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना है मार्केट में, एक अच्छा यहाँ पर क्लोजिंग अगर हमें मार्केट में दिखाई देता है तभी हम मार्केट में बाय करेंगे। या तो एक क्लोजिंग हमें इस तरीके की मार्केट में दिख जाए, पहले 19,500 इसके आगे सबसे बड़ा एक हर्डल है, एक रेजिस्टेंस है सबसे बड़ा 19,500। इसके ऊपर मार्केट जब क्लोज हमें देना शुरू करेगा तब हमें मार्केट में एक क्लू मिलना शुरू होगा कि हाँ यहाँ से मार्केट में भी अपसाइड पर मूव कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे कि Nifty भी अपने चैनल को यहाँ पर रीटेस्ट कर रहा है और सिमिलरली BANKNIFTY भी अपने जो सपोर्ट जोन है उसको रीटेस्ट कर रहा है यहाँ पर। तो कुछ देर के लिए पहले तो मैं यहाँ पर ये डीएनएस हाइड कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लियरली समझ में आएगा। और दूसरा, अगर आप यहाँ पर देखेंगे मिनट चार्ट पर, हम लोग थर्टी मिनट चार्ट पर चलते हैं, तो यहाँ पर ये आपको एक ही जोन दिखाई दे रहा होगा कि मार्केट इसी जोन के भीतर ही ट्रेड कर रहा है। मार्केट इसी जोन के अंदर एक वेज टाइप चैनल जो है ये क्रिएट कर रहा है मार्केट। तो जब तक कि इसके नीचे कोई क्लोजिंग नहीं आती है तो यहाँ पर डेफिनेटली हमारा सेल पोजीशन होना चाहिए, यहाँ पर हमें सेल करना चाहिए, इसके नीचे हमें सेल करने में बिल्कुल भी झिझकना नहीं चाहिए, ठीक है। यही चीज़ BANKNIFTY के लिए भी रहेगी कि BANKNIFTY में भी ये जो ट्रेंड लाइन चल रही है इसके नीचे जैसे ही मार्केट में ट्रेडिंग हो शुरू होती है, इसके नीचे जैसे ही मार्केट ट्रेड करना शुरू करता है तो यहाँ पर हम इमीडिएटली मार्केट में सेल पोजीशन ले सकते हैं। अब चाहे मार्केट उसके बाद मे बी हमारा स्टॉप लॉस सेट कर जाए, लेकिन यहाँ पर हमें जो लॉजिक जो लॉजिक हमें बताता है, जो लॉजिक हमें कहता है वो यही कहता है कि यहाँ से अगर मार्केट नीचे आता है तो यहाँ पर हमें तुरंत मार्केट में सेल पोजीशन में एंटर हो जाना चाहिए, ठीक है। बाइंग हमें मार्केट में कब करनी चाहिए तो वो उसका एक हमें क्लू मिल जाएगा जब मार्केट ये जो वेज शेप चैनल है, वेज के बाहर जब मार्केट अपसाइड पर मूव करना शुरू करेगा, यहाँ पर अपर अभी देखेंगे एक देखिए, एक मैं आपको एक बहुत यहाँ पर एक आ, सिंपल सी थ्योरी मार्केट में बता देता हूँ कि जिस चीज़ के पास मार्केट ज़्यादा समय बिताता है उतना ही उस चीज़ के ब्रेक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर मार्केट सपोर्ट के आसपास ज़्यादा समय बिता रहा है तो मार्केट में सपोर्ट के ब्रेक होने के चांसेस हो जाते हैं। मार्केट अगर रेजिस्टेंस के आसपास समय बिता रहा है तो रेजिस्टेंस के ब्रेक होने के चांस। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि मार्केट बार बार सपोर्ट के आसपास आ रहा है, यहाँ पर टाइम स्पेंड कर रहा है, यहाँ पर टाइम स्पेंड कर रहा है। जब रेजिस्टेंस के पास जा रहा है तो मार्केट टिक मार के तुरंत नीचे आ रहा है, यहाँ पर टिक मार के आया मार्केट, मार्केट वापस टिक मार के आया, ठीक है। यहाँ पर टाइम स्पेंड नहीं कर पा रहा है मार्केट। तो जब यहाँ पर टाइम स्पेंड मार्केट करेगा हायर लेवल्स पे, फिर जब अपसाइड ब्रेकआउट देगा तो वो एक अच्छा ब्रेकआउट होगा वहाँ पर। अभी देखिए इन मूव्स में अगर आप बाय भी करेंगे तो आप यहाँ पे परेशान ज़्यादा होंगे प्रॉफिट कमाने के बजाय, ठीक है। तो इन मूव से जो ये पुल बैक वाले मूव होते हैं इनसे थोड़ा सा या तो कम क्वांटिटी में प्लान करा जाए, ठीक है, जिससे कि अगर आपके प्रॉफिट लॉस में फ्लक्चुएशंस आ रहे हैं तो आप उनको देख पाए इजीली, ठीक है। नहीं तो इससे थोड़ा सा दूर रहना ही ज़्यादा बेहतर है। तो कल के दिन देखिए BANKNIFTY की एक्सपायरी भी है तो उसके लिए भी हम एनालिसिस थोड़ा सा यहाँ पर प्लान कर लेते हैं। तो अगर मैं 50 मिनट चार्ट पर BANKNIFTY को देखता हूँ तो एक मूवमेंट मुझे लगता है मार्केट अगर forty four, forty four nine fifty के ऊपर मार्केट निकलता है तो थोड़ा यहाँ पर बाइंग मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है, कुछ 100 पॉइंट्स के आसपास का मोमेंटम यहाँ पर देखने को मिल सकता है। सेल आपको तब तक नहीं करना है जब तक कि मार्केट फोर्टी थ्री थाउजेंड, सॉरी ये forty three thousand, forty three thousand nine fifty है और ये forty three thousand seven hundred के नीचे जब तक मार्केट ट्रेड नहीं करेगा तब तक आपको यहाँ पर सेल नहीं करना है। तो अगर मार्केट मान लीजिए इस जोन में कहीं ओपनिंग हो जाती है तो अपसाइड पर मार्केट में रेजिस्टेंस होंगे, डाउन साइड पर मार्केट में सपोर्ट रहेगा, तो थोड़ा यहाँ पर स्ट्रगल मार्केट कर सकता है, ठीक है। तो कुल मिला के आपको लेवल्स पे ज़्यादा ध्यान देना है बजाय बजाय मार्केट में ये देखने के कि मार्केट सिंपल सा है कि कल अगर मार्केट ये लेवल के आसपास मार्केट थोड़ा सा टाइम बिताता है, यहाँ कहीं पे ओपनिंग देता है, यहाँ पर टाइम बिताता है तो अपसाइड मूव करता है, तो यहाँ पर एक हमें ठीक अच्छा मोमेंटम अपसाइड पर हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट का मोमेंटम ईजिली मार्केट में देखने को मिल सकता है। और अगर मार्केट में अगर सेलिंग मूव देखना है तो मार्केट को गैप डाउन ओपन होना पड़ेगा, उसके बाद डाउन साइड पर मार्केट में ब्रेक करना पड़ेगा, ठीक है। अगर मार्केट में मान लीजिए बहुत बड़ा गैप अप ओपनिंग हो जाती है, यहाँ कहीं पे मार्केट में अगर गैप अप ओपनिंग हो जाती है तो फिर आपको price action पे निर्भर होना पड़ेगा, ये ट्रेंड लाइन देखनी पड़ेगी, इस ट्रेंड लाइन के आसपास मार्केट किस तरीके का रिएक्ट कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर मार्केट क्या सपोर्ट बना रहा है, क्या यहाँ पर मार्केट ओपन होते ही नीचे गिर जा रहा है, तो आपको थोड़ा सा यहाँ पर price action पे डिपेंड होना पड़ेगा कि यहाँ पर किस तरीके से मार्केट रिएक्ट कर रहा है। यहाँ पर अगर मार्केट अपने आप को टिका के रखता है कुछ समय के लिए और उसके बाद अपसाइड ब्रेकआउट देता है तो यहाँ पर हम छोटी क्वांटिटी में प्लान करेंगे, बड़े क्वांटिटी में प्लान मत करिएगा, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट में बहुत बड़ा गैप अप ओपन हो रहा है मार्केट, इसलिए, ठीक है। अगर BANKNIFTY का हम रेजिस्टेंस देखेंगे Open Interest के तौर पे तो 44,000 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, ठीक है। उसके ऊपर मार्केट सस्टेन करता है तो थोड़ा मोमेंट मार्केट में करीब 100 पॉइंट का मोमेंटम मार्केट में इजीली आपको देखने को मिल सकता है। Nifty में भी यही मैं कहूँगा कि अगर मार्केट मान लीजिए इस जोन में कहीं ओपनिंग होता है, यहाँ पर ओपनिंग होता है, मार्केट लो क्रॉस करता है, तो यहाँ पर मार्केट में आप सेल प्लान कर सकते हैं, ठीक है। फ्लैट ओपनिंग होता है, लो क्रॉस करता है तो, ठीक है। वहीं अगर मार्केट 19,500 के ऊपर ट्रेड करना शुरू करता है, मान लीजिए गैप ओपन होता है, इसके ऊपर जब ट्रेड करता है तब यहाँ पर एक मोमेंटम आपको अपसाइड पर देखने को मिल सकता है। या फिर मार्केट में बहुत बड़ा गैप अप अगर ओपन हो जा रहा है, जैसे कि यहाँ पर अभी 136 पॉइंट का गैप अप मार्केट ओपन दिखा रहा है, ठीक है, तो इसके लिए मार्केट में आपको फिर price action देखना पड़ेगा किस तरीके का price action बन रहा है। और मान लीजिए मार्केट में अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है तो फिर ये मार्केट सेलिंग के लिए चला जाएगा। मार्केट में किसी भी कंडीशन में अगर ये जो ट्रेंड लाइन हमने बनाई है, जो ट्रेंड लाइन ये जो जोन बनाया है, इसके नीचे मार्केट अगर ट्रेड करना शुरू कर देता है, सस्टेन करता है, तो फिर मार्केट सेलिंग के लिए चला जाएगा। Open Interest अगर आप देखेंगे Nifty में तो 19,500 स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, उसके बाद 19,600 है, ठीक है। FII डेटा अगर हम लोग देखते हैं तो <clears throat> दोनों ही बाय करे गए हैं, कॉल और पुट दोनों बाय करे गए हैं। इंडेक्स फ्यूचर में अगर आप नेट OI देखेंगे तो अभी भी नेगेटिव है, लेकिन यहाँ पर बाइंग आपको दिखाई दे रही है। तो अभी थोड़ा पिक्चर अभी भी नेगेटिव ही दिखाई दे रही है, चार्ट के बेसिस पर देखी जाए या फिर Open Interest के बेसिस पर देखी जाए तो पिक्चर अभी भी थोड़ी सी नेगेटिव दिखाई दे रही है। कल का जो मोमेंटम होगा वो भी आपको यहाँ पर बताएगा कि मार्केट में किस, देखिए BANKNIFTY की एक्सपायरी है तो BANKNIFTY पे कॉन्सेंट्रेट अगर हम ज़्यादा करेंगे तो वो ठीक रहेगा।
गैप अप अगर बड़ा ओपन हो जाता है तो फिर आपके हाथ से वैसे भी पॉइंट्स निकल चुके हैं। किसी भी केस में अगर मार्केट यहाँ कहीं पर अगर गैप अप ओपन होता है और यहाँ पर फिर नेगेटिव price action बनाता है तो यहाँ पर आप सेल प्लान कर सकते हैं और वो फिर अपने इस स्विंग हाई के आसपास यानी 44,000 के आसपास तक मार्केट फिर आ सकता है, ठीक है। तो कुल मिला के मेरे लिए मार्केट अभी भी छोटे पुल बैक से अभी दे रहा है, छोटे पुल बैक दे रहा है बड़े रैली के बाद। ये छोटे पुल बैक से मार्केट में एक बड़े रैली के बाद यहाँ से मार्केट अगर यहाँ से मार्केट में अगर एक अपसाइड स्ट्रॉन्ग मोमेंटम आता है यानी सपोर्ट के अंदर वापस मार्केट एंट्री लेता है, तब हम मार्केट में कुछ प्लान करेंगे। उससे पहले अभी हम कोई भी चीज़ प्लान नहीं करेंगे। लेकिन अगर मार्केट में ट्रेंड लाइन के नीचे अगर मार्केट ट्रेड करना शुरू करता है तो इमीडिएटली हम मार्केट में सेल प्लान कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो रहा हमारा Nifty BANKNIFTY का एनालिसिस। बढ़ते हैं dollar के एनालिसिस की तरफ। तो dollar का चार्ट तो मैंने बहुत दिन से नहीं देखा है, Nifty BANKNIFTY फिर भी कभी कभी मैं देख लेता था। आ, अभी यहाँ पर ये थोड़ा सा अभी वीक होता हुआ ऐसा दिखाई दे रहा है। आ, जैसे ये जो कैंडल है, इस कैंडल ने अगर ऊपर ब्रेकआउट मार्केट में दिया होता है, जैसा हमने पिछली बार कहा था कि अगर इसके ऊपर मार्केट एटलीस्ट एक बार जाना चाहिए, इसके ऊपर एक क्लोजिंग देनी चाहिए 83.4 के ऊपर जब तक क्लोजिंग नहीं देगा तब तक आपको अपसाइड मोमेंटम नहीं देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा वीक होता हुआ दिखाई दे रहा है dollar अभी। तो ये एक सपोर्ट जोन में भी मार्केट में हो सकता है। तो यहाँ पर एक मार्केट होल्ड करके फिर वापस नीचे गिरे तो यहाँ पर थोड़ा सा मेरे हिसाब से अगर आपने यहाँ पर कोई शॉर्ट ट्रेड प्लान किया है तो अपना होल्ड करके रखिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फ्रेश एंट्री के लिए आपको यहाँ पर वेट करना पड़ेगा, थोड़ा सा एक पुल बैक के बाद ही मार्केट में आप सेल कर पाएंगे, तभी आपको एक अच्छी एंट्री मिलेगी। नहीं तो यहाँ पर अभी स्टॉप लॉस लगाने की आपको कोई जगह नहीं है। तो उसके लिए थोड़ा सा हमें फ्रेश एंट्री के लिए मार्केट में थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा यहाँ पर। तो दोस्तों ये था मेरा Nifty BANKNIFTY और dollar का एनालिसिस। I hope ये आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और Sensibull के हिंदी चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। हमेशा की तरह अब रेगुलरली वीडियोज़ आने लगेंगे और हमेशा की तरह अपने कैपिटल को बचा के ट्रेड करिए, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करिए, हेज के साथ ट्रेड करिए and have a safe and happy trading with Sensibull. Bye bye.